नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 26 जुलाई 2022 के daily news analysis, editorial analysis में आपका स्वागत है। डेली न्यूज मैंने कुछ पीआईबी से भी उठा रखी है और एडिटोरियल्स डिस्कस करूंगा आपके साथ। आज की जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है वो ये है कि म्यांमार की जो मिलिट्री डिक्टेटरशिप है उसने चार लोगों को मौत के घाट उतार दिया है, एग्जीक्यूट कर दिया गया है यहाँ पे चार डेमोक्रेसी एक्टिविस्ट को म्यांमार के अंदर। और कौन-कौन सी न्यूज है? ग्राउंड वाटर लेवल्स डिप्लीट हो रहे हैं इंडिया के अंदर। नेचुरल गैस के शेयर को एनर्जी मिक्स में बढ़ाने की कोशिश कर रही है सरकार, इसको देखेंगे। माइंस के अंदर चिल्ड्रन और एडोलेसेंट काम नहीं करेंगे और जो 14 साल से कम है उनको काम ही नहीं करना है, they are not entitled to work. इस कंटेक्स्ट में रिसेंटली ही लोकसभा में एक मिनिस्टर ने रिटन रिस्पॉन्स दिया है, तो ये रिस्पॉन्स क्या है इसको देखेंगे। लिथियम के एक्सप्लोरेशन के लिए देश में क्या-क्या किया जा रहा है इसको देखेंगे। पैलेस्टीनियन को सपोर्ट करने के लिए इंडिया की तरफ से ढाई मिलियन डॉलर गया है, टोटल इंडिया ने प्रॉमिस किया है पांच मिलियन डॉलर, ये पर्टिकुलर न्यूज देखेंगे। उसके बाद एडिटोरियल्स में क्या क्या हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं, तो भाई क्लाइमेट एक्शन को लेके हम लोग क्या क्या कर रहे हैं, पेरिस डील कैसे टूटती नजर आ रही है इसके बारे में बात करेंगे। No room for logophobia, wit wisdom and resort. Basically अभी रिसेंटली क्या है कि कुछ पार्लियामेंट्री शब्दों को एक्सपंज करने की बात की गई है, पार्लियामेंट में ना इस्तेमाल करने की बात की गई है। तो यहाँ पे फैजल सी के साहब बोल रहे हैं कि भाई आप शब्दों के इस्तेमाल के रोक के लोगों को नहीं रोक पाओगे, लोगों को रोकने के लिए उनकी एजुकेशन और ओवरऑल उनके अंदर से फीलिंग आनी चाहिए कि हाँ भाई हमें ये काम नहीं करना है। तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे फैजल सी के, इसको समझने की कोशिश करेंगे। मंकी पॉक्स के अगेंस्ट हमें अपने डिफेंसेस स्ट्रांग करने हैं, इसके लिए हमें लेसन सीखना है, इसके बारे में बात की जाए, इसको देखेंगे। नीरज चोपड़ा ने अभी जो वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता है उसके बारे में बात कर रहे हैं। ओके, और एंटोनी राजू जो कि केरला के एक मिनिस्टर है, इनके खिलाफ पिछले कई सालों से केस पेंडिंग आगे बढ़ ही नहीं रहा, तो ये पूरा मुद्दा क्या है इसको समझने की कोशिश करेंगे। थोड़ा बहुत यहाँ पे एक आर्टिकल दे रखा है, Goebbels order caught up in a swirl of chaos. यहाँ पे ये बता रखा है कि दुनिया भर और यूरोप यूएस जैसी जो कंट्रीज है वो क्या सोचती हैं कि सब कुछ यूक्रेन रशिया कॉन्फ्लिक्ट है, उसके बाहर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। बट एक्चुअली में दुनिया इस प्रकार से बदल रही है कि आगे आने वाले समय में चीजें बड़ी प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। Germany is not under the leadership of Angela Merkel. Olaf Scholz को फॉरेन पॉलिसी में उतना एक्सपीरियंस है नहीं, तो जर्मनी यूरोप को लीडरशिप देगा ऐसा हो नहीं पाएगा। फ्रांस के इमैनुअल मैक्रोन थोड़े सीजन लीडर हैं, बट इनकी पार्लियामेंट में इनके पास माइनॉरिटी है, तो ये वो लीडरशिप दे पाएंगे पता नहीं। यूके ट्रबल में है, यूरोपियन यूनियन गलत रास्ते की तरफ जा रहा है, रशिया चाइना की ग्रुपिंग बन गई है, इंडिया किस तरफ रहे, किस पार्टनरशिप में रहे, ये क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो बेसिकली दुनिया भर में क्योस फैला हुआ है, ये एम के नारायण साहब यहाँ पे बोल रहे हैं। हालांकि कोई बहुत कॉम्प्रिहेंसिव व्यू पॉइंट मुझे नहीं लगा, इसलिए अलग से डिस्कस नहीं कर रहा हूं। दूसरा रिफॉर्म बेल लॉ की बात हो रही तो सत्येंद्र कुमार अंतिल वर्सेस सीबीआई वाले केस की यहाँ पे बात की गई है। सत्येंद्र कुमार अंतिल वर्सेस सीबीआई 2022 वाला केस अभी पिछले दो तीन दिनों में तीन चार आर्टिकल्स में बता चुका हूं, तो फिर से डिस्कस नहीं कर रहा हूं। बाकी सारी चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा।
एक कोट है यहाँ पे आपके लिए, our great weakness, greatest weakness lies in giving up, the most certain way to succeed is always to try just one more time. सबसे बड़ी वीकनेस क्या है? गिविंग अप। एक बार ट्राई मारे हार गए, दूसरी बार ट्राई मारे हार गए, तीसरी बार ट्राई मारे हार गए, लेकिन जो कोशिश करता रहा वो एंड में सक्सेसफुल होगा। अब इसमें तो बहुत सारे लोग बोलेंगे सर यूपीएससी के तो छह ही अटेम्प्ट है, मान लीजिए छह अटेम्प्ट के बाद नहीं हुआ तो क्या करें? तो यूपीएससी नहीं हुआ तो जिंदगी थोड़ा खत्म हो गई भाई, बहुत सी और चीजें होती हैं दुनिया के अंदर जो आपको सक्सेसफुल बनाती हैं। आप कोशिश करते रहिए, कभी ना कभी आपको सक्सेस जरूर मिलेगी, क्योंकि जो एंड में हार गया वही हार गया, जो कोशिश करता रहा वो कभी ना कभी हाथ से पत्थर जरूर तोड़ देगा। चलिए भाई वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, gregarious. Gregarious liking to be with other people, लोगों से मिलना जुलना पसंद करने वाला, मिलनसार, सामाजिक, मतलब बेसिकली जो दूसरों की कंपनी में एंजॉय करे, आइसोलेटेड ना हो, सोशली अलूफ ना हो, दूसरों के साथ मिलना जुलना पसंद करे, उनके साथ टाइम स्पेंड करना पसंद करे, बातचीत करना पसंद करे, इसको आप बोलते हो ग्रेगेरियस। तो भाई पहली न्यूज, म्यांमार की जनता मिलिट्री डिक्टेटरशिप ने चार डेमोक्रेसी एक्टिविस्ट को एग्जीक्यूट कर दिया है। तो भाई टेरर अटैक करने के लिए ओवरऑल इन डेमोक्रेसी एक्टिविस्ट को यहाँ पे एग्जीक्यूट कर दिया गया। आप कह सकते हो साउथ ईस्ट एशियन नेशन का पहले एग्जीक्यूशन है डिकेड्स में। हालाँकि म्यांमार की जनता ने अनऑफिशियली बहुत से लोगों को मारा है, ये फॉर्मल एग्जीक्यूशन है। इनको जनवरी 2022 में डेथ सेंटेंस दिया गया था क्लोज डोर ट्रायल में। उसके बाद ये जो भी आप कह लो म्यांमार की मिलिट्री जनता के अंदर एपलेट मैकेनिज्म था उसमें इन्होंने ट्राई किया, बट उसके बावजूद इनको एग्जीक्यूट कर दिया गया है। म्यांमार के अंदर जो नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट है, नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट मतलब एक प्रकार का शेडो एडमिनिस्ट्रेशन है, मिलिट्री डिक्टेटरशिप के पैरेलल ओवरऑल वो लोग जो डेमोक्रेसी के लिए लड़ रहे हैं म्यांमार के अंदर, इन्होंने अपनी सरकार बना रखी है इनफॉर्मली नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट। इसने इस एग्जीक्यूशन को क्रिटिसाइज किया है। एग्जीक्यूट किसको किया गया है? तो भैया एक है क्वा मिन यू, उनको जिमी बोला जाता है। एक है फॉर्मर लॉ मेकर और हिप हॉप आर्टिस्ट फ्योज जिया थॉप, काफी फेमस लोग थे। ओवरऑल म्यांमार के अंदर ये कह सकते हो आप डेमोक्रेसी की आग को इन्होंने जिंदा रख रखा था, इसलिए म्यांमार की मिलिट्री ने इनको मार डाला। GS paper two international news के रिस्पेक्ट से न्यूज काफी इंपॉर्टेंट है। ये जो क्वा मिन यू थे तिरपन साल के थे, फोज या थॉ थे ये इकतालीस साल के थे। ये दोनों ही ऑंग सैंग सी क्यू के सपोर्टर्स थे। ओवरऑल ऑंग सैंग सी की हाउस अरेस्ट में ये जेल में अरेस्ट करके रखा गया है। एग्जैक्टली कहाँ अरेस्ट करके रखा गया इसके बारे में आइडिया है नहीं, तो उन्हीं के सपोर्टर्स थे। जो दो और लोग एग्जीक्यूट किए गए वो है हला मो योंग और ओंग थुरा जॉ। आज के 2022 के समय में ओवरऑल म्यांमार के लोग अपनी आजादी के लिए लड़ रहे हैं। जो इंडिया 1940 में 1940s 1930s में कर रहा था, वो म्यांमार के लोग आज कर रहे हैं। ओके, एक एक्टिविस्ट ग्रुप है assistance association of political prisoner Myanmar का। इसका ये बोलना है कि पिछली बार जो जुडिशियल एग्जीक्यूशन हुए थे वो लेट 1980s में हुए थे, उसके बाद अब जाके हुए। इनको काउंटर टेररिज्म लॉ के अंदर ट्राई किया गया था।
और प्रिजन प्रोसीजर के हिसाब से इनको मार दिया। पहले तो हैंगिंग के थ्रू मारा गया था एक्टिविस्ट को, इस बार किस प्रकार से मारा गया इसके बारे में ज्यादा जानकारी अभी के लिए नहीं है, क्योंकि एग्जीक्यूशन लंबे समय से फॉर्मली नहीं हुए म्यांमार के अंदर। वैसे तो म्यांमार की जो मिलिट्री है वो बहुत तबाही मचा रही है, बहुत अत्याचार कर रही है, ठीक है ना, खुलेआम लोगों को गोलियां मार रही है, लेकिन फॉर्मल एग्जीक्यूशन नहीं हुई थी। तो this was this is one of the formal execution. Overall बहुत सारे लोगों का बोलना है कि ये जो एग्जीक्यूशन हुआ है ना, ये लोगों के अंदर डर बैठाने के लिए हुआ है और इंटरनेशनली इन एग्जीक्यूशंस को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। हालांकि म्यांमार की मिलिट्री जनता को इस क्रिटिसाइजमेंट से कोई ज्यादा फर्क पड़ नहीं रहा है। कंबोडिया के तो प्राइम मिनिस्टर हुन सेन, जो कि चेयर है एशियान के, इन्होंने तो लेटर लिख के मिंग ओंग हेलोंग, जो कि मिलिट्री डिक्टेटर है म्यांमार के, उनसे रिक्वेस्ट की थी कि भाई इस प्रकार के एग्जीक्यूशंस मत करिए, बट ओवरऑल बात मानी नहीं, एग्जीक्यूशन कर दिए गए। एएपीपी के द्वारा, यानी कि assistance association of political prisoners के द्वारा यह बोला गया है कि कूप से लेके अब तक 2100 लोग को सिक्योरिटी फोर्सेस द्वारा मार दिया गया है म्यांमार के अंदर। जनता का यह बोलना है कि ये फिगर एग्जैगरेटेड है, जरूरत से ज्यादा बढ़ा के बोला जा रहा है, बट बहुत सारे लोग बोलते हैं कि दसियों हजार से ज्यादा लोगों को मारा गया। नेक्स्ट बात करते हैं depletion in ground water levels. GS paper three environment conservation और रिसोर्सेज में न्यूज आपको काम आएगी। देश के अलग अलग हिस्सों में ग्राउंड वाटर लेवल्स बहुत तेजी से नीचे जा रहे हैं। जो डिमांड है फ्रेश वाटर की, उसको बहुत ज्यादा बढ़ाया जा रहा है। फ्रेश वाटर बहुत तेजी से ग्राउंड वाटर से एक्सट्रैक्ट किया जा रहा है, ठीक है ना। और प्रॉब्लम यह है कि रेनफॉल उतनी कंटिन्यूअस है नहीं, अर्बनाइजेशन के चलते पेड़ वगैरह हम काट दे रहे हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन के चलते पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो ग्राउंड वाटर के ऊपर जो प्रेशर आ रहा है ना वो बढ़ रहा है। तो ग्राउंड वाटर का एक्सट्रैक्शन तेज है लेकिन रिचार्ज बहुत धीमा है। इसके चलते हमारे देश के 30 परसेंट वेल्स में देखने को मिला है कि ग्राउंड वाटर कम हुआ। अभी बताता हूं कौन मॉनिटर करता है ग्राउंड वाटर को इंडिया के अंदर। सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड, ये पीरियोडिकली मॉनिटर करता है ग्राउंड वाटर लेवल्स को पूरे देश के अंदर। तो भाई नवंबर 2021 में जो डाटा कलेक्ट किया गया ग्राउंड वाटर का, किसके द्वारा? सीजीडब्ल्यूबी के द्वारा, सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड के द्वारा। और जब इस नवंबर 2021 के ग्राउंड वाटर के डाटा को कंपेयर किया गया नवंबर 2011 से लेकर नवंबर 2020 तक के डाटा से, तब पता चला कि भाई 70 प्रतिशत वेल में जो ग्राउंड वाटर लेवल है वो थोड़ा बढ़ा है, लेकिन 30 प्रतिशत वेल्स में ग्राउंड वाटर घटा है। कितना घटा है? लगभग जीरो से दो मीटर। मतलब नवंबर 2011 से लेकर नवंबर 2020 के डाटा को जब नवंबर 2021 के ग्राउंड वाटर से डाटा से कंपेयर किया गया तो 70 परसेंट वेल्स में ग्राउंड वाटर का लेवल बढ़ता नजर आ रहा है और 30 परसेंट वेल्स में ग्राउंड वाटर का लेवल जीरो से दो मीटर घटता नजर आ रहा है।
ठीक है भाई, वाटर एक स्टेट सब्जेक्ट है, सस्टेनेबल ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट करना जरूरी है इफेक्टिव रेन वाटर हार्वेस्टिंग के थ्रू, वाटर एफिशिएंसी को प्रमोट करके। तो भाई सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर रही है, प्लान यह है कि सरफेस वाटर और ग्राउंड वाटर दोनों को मिला के सस्टेनेबल तरीके से इस्तेमाल किया जाए। एक साइंटिफिक मैनर में अगर आप पानी का इस्तेमाल करते हो जिसमें ग्राम panchayat, village community, stake holder सब इन्वॉल्व होंगे, तो डेफिनेटली हम एक इफेक्टिव सस्टेनेबल तरीके से पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए देखिए एक स्कीम भी चलाई गई सरकार के द्वारा जिसका नाम है अटल भूजल योजना, अटल जल योजना भी इसको बोलते हैं। 6000 करोड़ की सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, वर्ल्ड बैंक के असिस्टेंस के साथ ये चलाई जा रही है। इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है 80 डिस्ट्रिक्ट्स में, 224 एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक्स में, आठ हजार पांच सौ बासठ वाटर स्ट्रेस ग्राम पंचायत में, सात स्टेटों में, हरियाणा, गुजरात, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। एक चार दो हजार बीस से इसको लागू किया गया अटल भूजल योजना को पांच साल के लिए स्कीम चलाई जा रही है। इससे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जल शक्ति अभियान नाम की स्कीम 2019 में लॉन्च की थी दो सौ छप्पन वाटर स्ट्रेस डिस्ट्रिक्ट्स में। ओके, उसके बाद अगर आप देखो तो एक कैंपेन लॉन्च किया गया था जल शक्ति अभियान कैच द रेन कैंपेन 2001 और 2022 में, 2001 सॉरी 2021 और 2022 में। 2021 में प्राइम मिनिस्टर ने कैंपेन लॉन्च किया तो 2022 में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने किया था। ये जो जेएसए है जल शक्ति अभियान कैच द रेन, ये कंटिन्यू करेगा 30 नवंबर 2022 तक। क्या मतलब है इसका? तो देखिए जहां पे भी रेन वाटर गिर रहा है या फिर कोई किसी भी तरीके से पेड़ पौधे लगा के या किसी भी और तरीके से हम लोग ग्राउंड वाटर के एक्विफायर्स को रिचार्ज कर सकें तो जरूर करें। तो रिचार्ज स्ट्रक्चर्स को बनाना, ट्रेडिशनल वाटर बॉडीज को रिज्यूविनेट करना, एफॉरेस्टेशन करना, जितने ज्यादा पेड़ होंगे उतनी ज्यादा पेड़ की जो रूट्स हैं वो वाटर को रिस रिस के ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करेंगे। जितने ज्यादा वाटर बॉडीज होंगी, पॉन्ड्स होंगे, ओवरऑल नाले होंगे, उससे पानी रिस रिस के वाटर आप कह लो ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करेगा। रिचार्ज स्ट्रक्चर बनाना घरों के पास, कम्युनिटी स्ट्रक्चर्स के पास, मुंबई जैसे शहरों में, मेघालय में जहां पे पानी बहुत बरसता है, वहां पे उस एक्स्ट्रा पानी को जो कि बह जाता है किसी तरीके से ग्राउंड वाटर में पहुंचाया जा सके जिससे ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो जाए, ये कोशिश है यहाँ पे। और इसके लिए केंद्र की सरकार तो ये इनिशिएटिव चला ही रही है, जैसे कि अटल भूजल योजना ये चलाई गई भाई 2020 में, फिर जल शक्ति अभियान 2019 में चलाया गया, जल शक्ति अभियान कैच द रेन इसको 2021-22 में प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के द्वारा इनॉग्रेट किया गया। इसके साथ साथ अलग राज्यों में स्कीम चलाई गई, जैसे मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन अभियान राजस्थान में चलाया गया, जलयुक्त शिविर महाराष्ट्र में चलाया गया, सुजलम सुफलम अभियान गुजरात में चलाया गया, मिशन काकतीय तेलंगाना में चलाया गया, नीरू चिट्टू आंध्र प्रदेश में चलाया गया, जल जीवन हरियाली बिहार में चलाया गया, जल ही जीवन हरियाणा में, कुदी मारमात स्कीम तमिलनाडु में।
ये सारे प्लान स्टेट के लेवल पे चलाए जा रहे हैं। फिर आ जाते हैं अगली न्यूज़ पे। Children and adolescents are prohibited to work and help in mines. GS paper three environment conservation और रिसोर्सेज के पर्सपेक्टिव से ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि भाई सरकार ने इनैक्ट किया है child labour prohibition and regulation amendment act 2016। ये आया है फोर्स में विद इफेक्ट फ्रॉम एक नौ दो हजार सोलह। एक्चुअली में हुआ ये कि लोकसभा के अंदर एक मिनिस्टर साहब बता रहे हैं कि भाई चाइल्ड लेबर को रोकने के लिए क्या क्या किया गया। जब भी लोकसभा राज्यसभा के सेशन चलते हैं, ठीक है ना, written unwritten starred unstarred questions आते रहते हैं। किसके पास? मिनिस्टर्स के पास। मिनिस्टर्स उसका जवाब देते रहते हैं। तो चिल्ड्रन और एडोलेसेंट से गलत तरीके से काम ना करवाया जाए, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था और उस क्वेश्चन के रिस्पेक्ट में जवाब दिया गया सरकार के द्वारा। इस जवाब में बोला गया है कि child labour prohibition and regulation amendment act 2016 सरकार ने इनैक्ट किया विद इफेक्ट फ्रॉम एक नौ, एक सितंबर 2016। ये ओवरऑल 14 साल से कम के जितने ही बच्चे हैं वो किसी भी प्रकार की नौकरी में इन्वॉल्व नहीं होंगे। 14 से 18 साल के जो बच्चे हैं वो हजार्डस ऑक्यूपेशंस में इन्वॉल्व नहीं होंगे, बट किसी छोटे मोटे काम में अपनी फैमिली मेंबर्स को मदद कर सकते हैं। जैसे कि पिताजी की चाय की टपरी है, कोई प्रेस वगैरह की दुकान है, तो वहाँ पे ये बच्चे काम कर सकते हैं, बट हजार्डस ऑक्यूपेशन में नहीं काम करेंगे। जो भी इस पर्टिकुलर एक्ट को वायलेट करेगा, child labour prohibition regulation amendment act को, उसको कड़ी सजा दी जाएगी और क्राइम्स कॉग्निजेबल है, मतलब आपको बेल भी नहीं मिलेगी यहाँ पे। फिर भाई अगर आप देखो तो जो child and adolescent labour prohibition regulation act 1986 था, इसका जो शेड्यूल पार्ट ए था, इसके अंदर माइंस एंड कॉलरीज को जोड़ दिया गया। मतलब माइंस एंड कॉलरीज के अंदर बच्चे काम नहीं करेंगे, ना एडोलेसेंट बच्चे ना 14 साल से कम के बच्चे। क्या होता है ना, इन माइंस एंड कॉलरीज में बच्चों को ही प्रेफर किया जाता है, क्योंकि माइंस कॉलरीज में घुसने का जो स्पेस होता है वो बहुत छोटा होता है, तो बच्चे बड़े अंदर आराम से घुस जाते हैं। लेकिन यहाँ पे according to schedule part A of child and adolescent labour prohibition and regulation act 1986, बच्चे काम नहीं करेंगे माइंस और कॉलरीज में। फिर भाई बच्चों के डेवलपमेंट के लिए right to children, right of children to free and compulsory education act 2009 भी लाया गया, जिसके चलते 6 से 14 साल के बच्चों को फ्री और कंपल्सरी एलिमेंट्री एजुकेशन दी जाएगी। फिर आगे है समग्र शिक्षा अभियान स्कीम। समग्र शिक्षा अभियान स्कीम में केंद्र की सरकार राज्य की सरकार को और यूनियन टेरिटरीज को फाइनेंशियल असिस्टेंस देगा। किस लिए? ताकि जो ड्रॉप आउट बच्चे हैं उनको स्कूलों में पहुँचाया जा सके, नए स्कूल बनाए जा सके सेकेंडरी लेवल तक, नई स्कूल की बिल्डिंगें बनाई जाए, एडिशनल क्लासरूम बनाई जाए, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय बनाए जाए, रेजिडेंशियल स्कूल होटल्स बनाए जाए, हॉस्टल्स बनाए जाए, फ्री यूनिफॉर्म्स प्रोवाइड की जाए बच्चों को, फ्री टेक्स्ट बुक प्रोवाइड किया जाए, transport allowance, residential facilities, non residential trainings, seasonal hostels, residential camps, ये सब बच्चों वगैरह को प्रोवाइड किया जाए। इसलिए समग्र शिक्षा अभियान स्कीम चलाई केंद्र की सरकार ने। फिर मिड डे मील स्कीम चलाई जा रही है पोषण अभियान के अंदर, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण स्कीम के अंदर, ताकि एलिमेंट्री लेवल पे पढ़ाई भी मिले बच्चों को और हेल्थ भी मिले अच्छे खाने के थ्रू। तो ये था। फिर next GS paper two three में exploration of lithium in the country की बात की जा रही है। देखिए हर साल एक एनुअल फील्ड सीजन प्रोग्राम लागू किया जाता है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। ये जो geological survey of India ministry of mines के अंदर काम होता है। अब ये जो फील्ड सीजन प्रोग्राम है क्या करता है, मिनरल एक्सप्लोरेशन करता है। और इसके बहुत टाइप्स होते हैं, जैसे एक होता है रिकॉनेसेंस सर्वे, इसको जी फोर बोलते हैं। एक होता है प्रिलिमिनरी एक्सप्लोरेशन, इसको जी थ्री बोलते हैं। एक होता है जनरल एक्सप्लोरेशन, इसको जी टू बोलते हैं। तो यूनाइटेड नेशंस फ्रेमवर्क क्लासिफिकेशन और mineral evidence and mineral content rule 2015 के हिसाब से हर साल एनुअल फील्ड सीजन प्रोग्राम चलाया जाता है जीएसआई के द्वारा, जिसके चलते पूरे देश में मिनरल्स को एक्सप्लोर किया जाता है। और इसमें एक इंपॉर्टेंट मिनरल है लिथियम। पिछले पांच सालों में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने 20 प्रोजेक्ट्स चलाए हैं लिथियम और एसोसिएटेड एलिमेंट्स को ढूंढने के लिए। कहां कहां पे? आंध्र प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में, बिहार में, छत्तीसगढ़ में, हिमाचल प्रदेश में, झारखंड में, जम्मू एंड कश्मीर में, मध्य प्रदेश में, मेघालय में, राजस्थान में। अभी जो चलाया जा रहा है फील्ड सीजन प्रोग्राम 2022-23, इसमें जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने 18 प्रोजेक्ट्स टेकअप किए लिथियम के, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, जम्मू एंड कश्मीर, झारखंड, मेघालय, नागालैंड, राजस्थान में। तो मतलब लिथियम को बड़ी स्पीड से ढूंढा जा रहा है। फिर एक आप कह लो atomic minerals directorate for exploration and research है, एएमडी। ये डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंदर काम करता है। ये एएमडी भी समय समय पे एक्सप्लोरेशन करता रहता है लिथियम को ढूंढने के लिए पोटेंशियल ज्योग्राफिकल डोमेन्स। और अभी एएमडी एक्सप्लोरेशन कर रहा है मंड्या और यादगिरी डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ कर्नाटका में। इसके साथ साथ हम अपने देश के बाहर भी लिथियम ढूंढ रहे हैं, जैसे कि खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड है। ये तीन सेंट्रल पब्लिक एंटरप्राइजेस से मिलकर बना है। वो तीन सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस कौन है जिन्होंने मिलकर खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड बनाया, नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। अब इस काबिल ने, खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड ने, काबिल खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड याद रखिएगा, एक non binding memorandum of understanding sign किया तीन state owned organisation of Argentina के द्वारा। अर्जेंटीना के अंदर जहां जहां पे भी लिथियम रिजर्व्स हैं पोटेंशियल, वहां वहां पे उनका एक्सप्लोरेशन करना, लिथियम के एक्सप्लोरेशन के लिए अर्जेंटीनियन अथॉरिटीज के साथ कोऑर्डिनेट करना, और मान लो कहीं पे पोटेंशियल अगर अर्जेंटीनियन रिजर्व्स मिल जाते हैं तो वहां पे इंडिया की तरफ से, इस काबिल की तरफ से लिथियम एक्सप्लोरेशन में ओवरऑल इन्वॉल्व होना, ये काबिल का काम है। फिर काबिल ने ओवरऑल एक government to government memorandum of understanding Australia के साथ भी साइन किया, ताकि क्रिटिकल और स्ट्रेटेजिक मिनरल्स ऑस्ट्रेलिया में ढूंढा जा सके लिथियम जैसे। फिर काबिल ने एक detail MOU critical minerals facilitation office department of industry science and resources Australia के साथ साइन किया, ताकि लिथियम और कोबाल्ट एसेट्स को ऑस्ट्रेलिया के अंदर ढूंढा जाए। तो ऑस्ट्रेलिया की बात कर लो, अर्जेंटीना की बात कर लो, बोलीविया की बात कर लो, चिली की बात कर लो, यहाँ पे इन्वॉल्व होकर जो हमारी काबिल कंपनी है वो लिथियम रिजर्व्स को दुनिया में ढूंढ रही है। तो हम इंडिया के अंदर भी लिथियम रिजर्व्स एक्सप्लोर कर रहे हैं, बाहर भी कर रहे हैं। अब ऐसा क्या है लिथियम में भाई, देखिए दुनिया भर में लिथियम की डिमांड बढ़ रही है। आजकल लोग इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तरफ जा रहे हैं। इलेक्ट्रिक गाड़ियों में लगती है बैटरी, चाहे वो टू व्हीलर हो, चाहे थ्री व्हीलर हो, चाहे फोर व्हीलर हो, उस बैटरी को बनाने में लिथियम का एक बड़ा रोल है। Lithium basically soft silvery white metal है, लाइटेस्ट मेटल है, लाइटेस्ट सॉलिड एलिमेंट है, हाईली रिएक्टिव और फ्लेमेबल है और बैटरी बनाने में इसका जबरदस्त यूज है। तो ओवरऑल बैटरी इकोसिस्टम को डेवलप करने के लिए लिथियम रिजर्व हमको चाहिए, इसीलिए लिथियम का एक्टिव एक्सप्लोरेशन हो रहा है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा, एटॉमिक मिनरल्स डायरेक्टरेट के द्वारा इंडिया के अंदर और कॉबिल के द्वारा फॉरेन। तो भैया गवर्नमेंट का टारगेट ये है कि नेचुरल गैस के शेयर को हमारे एनर्जी मिक्स में बढ़ाया जाएगा। देखिए अभी के लिए ओवरऑल जो देश का एनर्जी मिक्स है, जितना भी कोल और क्रूड ऑयल, इन सबसे हम लोग एनर्जी पैदा करते हैं, लगभग 6.3% एनर्जी हम लोग नेचुरल गैस से पैदा करते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है ना। अब इस 6.3% को 15% करना है 2030 तक। वैसे देखा जाए तो natural gas comparatively clean energy source है अगर आप कोल और क्रूड ऑयल से कंपेयर करते हैं। जिस हिसाब का पॉल्यूशन कोल और क्रूड ऑयल से होता है, नेचुरल गैस में ना के बराबर होता है, इसलिए नेचुरल गैस के शेयर को बढ़ाया जा रहा है। अब इसको बढ़ाने के लिए सरकार स्टेप्स क्या-क्या लेगी? पहली बात तो जो हमारी नेशनल गैस ग्रिड है, इसकी जो कवरेज है इंडिया के अंदर, जो कि अभी है 21,705 किलोमीटर, 715 किलोमीटर, इसको बढ़ा के 33,500 करना। तो हमारे नेशनल गैस ग्रिड की जो टोटल लेंथ है 21,715 किलोमीटर, इसको बढ़ा के करना है 33,500 किलोमीटर। फिर जो city wise gas distribution network है, जिसको आप सीजीडी नेटवर्क बोलते हो, इसको भी बढ़ाना है। ज्यादा लिक्विफाइड नेचुरल गैस के टर्मिनल्स को सेटअप करना है। पाइप्ड नेचुरल गैस और कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, देखिए कंप्रेस्ड नेचुरल गैस ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल होती है और पाइप्ड नेचुरल गैस का कनेक्शन आपके घर के अंदर आता है। सीधे नॉब को ऑन करो और आपकी गैस चालू हो जाएगी, आपको एलपीजी के सिलेंडर खाना बनाने के लिए मंगाने नहीं पड़ेंगे। तो इसको नो कट कैटेगरी में लेके आना है, मतलब अनलिमिटेड अमाउंट में ये ओवरऑल गैसेस की अवेलेबिलिटी लोगों के पास हो, जो सीएनजी इस्तेमाल कर रहे हैं ट्रांसपोर्ट के लिए उनके पास हो, और जो खाना वगैरह के लिए घर के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं उनके पास पाइप नेचुरल गैस का कनेक्शन हो। अब इसके लिए ओवरऑल वो प्लेयर्स जो कि गैस के प्रोडक्शन में इन्वॉल्व है, ठीक है ना, उनको मार्केटिंग और प्राइसिंग फ्रीडम देना, ये सरकार ने एक इनिशिएटिव सेटअप किया है। फिर डीप वाटर और ultra deep water from coal seam से नेचुरल गैस को निकालने के लिए अलग अलग प्लेयर्स को इंसेंटिव देके उनको मोटिवेट करना कि आप आओ और गैस प्रोडक्शन में अपना रोल प्ले करो। उसके साथ साथ सतत sustainable alternative towards affordable transportation, ये इनिशिएटिव्स चलाए गए हैं बायो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस को प्रमोट करने के लिए। तो ओवरऑल इन सब मेथोडोलॉजीज के थ्रू नेचुरल गैस के शेयर को इंडिया में बढ़ाने की कोशिश कर रही है सरकार। पाइप्ड नेचुरल गैस के कनेक्शंस को बढ़ाना, सीएनजी के नए प्लांट्स को लगाना। देखिए एज ऑफ 31 मई 2022, थर्टी फर्स्ट ऑफ मई 2022, टोटल देश में 95.21 लाख पीएनजी।
कनेक्शन है, पाइप्ड नेचुरल गैस कनेक्शन है, डोमेस्टिक कनेक्शन है पूरे देश भर में, और 4531 सीएनजी ट्रांसपोर्ट स्टेशन है। तो 95.21 lakh pipe natural gas connection है और 4531 सीएनजी ट्रांसपोर्ट स्टेशन है पूरे देश में। इनको बढ़ाए जाने की बात की जा रही है और टारगेट ये है कि 2030 तक पूरे देश में 12.33, 12.33 crore pipe natural gas connection हो और 17,700 कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के स्टेशन हो 2030 तक, रूरल अर्बन एरिया दोनों मिला के। तो एक बड़े स्केल पे हम लोग पाइप नेचुरल गैस प्रोवाइड कर रहे होंगे और ओवरऑल सीएनजी स्टेशन ज्यादा होंगे तो ट्रांसपोर्ट सेक्टर में भी ओवरऑल सीएनजी गाड़ियां ज्यादा होंगी। क्योंकि अभी के लिए आप देखोगे अर्बन इलाकों में भी कुछ प्रॉब्लम्स है, जैसे कि जल्दी सीएनजी की अवेलेबिलिटी नहीं होती, सीएनजी के स्टेशन पे लंबी लंबी लाइन लगी होती है। तो अगर ज्यादा सीएनजी के स्टेशन होंगे तो जिस प्रकार से पेट्रोल अभी आराम से कार वाले भरवा सकते हैं, सीएनजी भी जल्दी आराम से भरवा लेंगे। क्योंकि मैं जहां रहता हूं वहां पे जो एक्सपीरियंस है सीएनजी वगैरह भरने के लिए पेट्रोल पे पंप, पेट्रोल पंप से सीएनजी स्टेशन पे काफी लंबी लाइन होती है, लोगों को समय लग जाता है, बीस बीस पच्चीस पच्चीस मिनट, कभी कभी आधा घंटे तक लाइन लगानी पड़ जाती है। तो ज्यादा स्टेशन होंगे तो ऑब्वियस सी बात है लोगों को सहूलियत ज्यादा होगी। Finally United Nations Relief and Work Agency for Palestinian refugees in the Near East, जिसने इंडिया को थैंक यू किया है। क्यों थैंक यू किया है? क्योंकि इंडिया ने पांच मिलियन डॉलर्स का जो प्रॉमिस किया था इन रिफ्यूजीज की डेवलपमेंट के लिए, उसमें से ढाई मिलियन डॉलर रिलीज कर दिया। GS paper two international institutions and effect of policies और इंडियाज इंटरेस्ट में न्यूज आपको काम आएगी। तो ओवरऑल यूएनआरडब्ल्यूए का बोलना है कि इंडिया ने जो कमिट किया था पांच मिलियन डॉलर सालाना यूएनआरडब्ल्यूए के लिए, उसमें से ढाई मिलियन डॉलर की जो पहली इंस्टॉलमेंट है इंडिया ने रिलीज कर दी है। और ये जो पर्टिकुलर पैसा है ये इस्तेमाल होगा स्कूल, हेल्थ सेंटर और पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज की बेसिक सर्विसेज को बढ़ाने के लिए। 2018 से लेके अब तक यूएनआरडब्ल्यूए को हम 20 मिलियन डॉलर दे चुके हैं। समझिए, पांच मिलियन डॉलर, पांच मिलियन डॉलर, पांच मिलियन डॉलर, मतलब सालाना हम लोग ओवरऑल पांच मिलियन डॉलर यूएनआरडब्ल्यूए के लिए दे रहे हैं। देखिए बड़ी बात है, इंडिया एक गरीब देश है, इंडिया में भी अभी करोड़ों की तादाद में लोग भूखे सोते हैं। हमारे यहाँ पे लोगों के पास बेसिक नेसेसिटीज नहीं है, उसके बावजूद भी हम पैलेस्टीनियन कॉज के लिए यहाँ पे पैसा दे रहे हैं। तो जो लोग ये बोलते हैं धार्मिक कट्टरता के आधार पर कि पैलेस्टीनियन कॉज के लिए इंडिया कुछ करता नहीं, उनको ये न्यूज पढ़ाने की जरूरत है। ओवरऑल एक extraordinary virtual ministerial pledging conference हुई थी यूएनआरडब्ल्यू के लिए 23 जून 2022 को। उस समय पे minister of state for external affairs V Muraleedharan साहब ने अनाउंस किया था कि भैया अगले दो सालों में इंडिया 10 मिलियन डॉलर देगा यूएनआरडब्ल्यूए को। तो हम ओवरऑल पैलेस्टीनियन कॉज के लिए भी यहाँ पे पैसा दे रहे हैं। पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज जो कि ओवरऑल दुनिया भर में जिनको रहने की जगह नहीं है, इसराइल के ऑक्यूपेशन के चलते वो कहीं ना कहीं परेशान है, पोवर्टी में दबे हुए उनके बच्चों को खाने पीने को और पढ़ने को एवेन्यूज नहीं है, बेसिक हेल्थ की फैसिलिटीज नहीं है, उसके लिए इस पैसे को इस्तेमाल किया जाता है। दुनिया भर की कंट्रीज पैसा देती है, इंडिया भी पैसा दे रही है।
तो यूएनआरडब्ल्यूए के बारे में बेसिक जानकारी, यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी है, जनरल असेंबली द्वारा 1949 में इसको सेटअप किया गया था। 5.6 मिलियन पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज जो कि रजिस्टर्ड है यूएनआरडब्ल्यूए के साथ, उनको मदद करती है ये यूएनआरडब्ल्यूए नाम की एजेंसी। ठीक है, तो Jordan, Lebanon, Syria, West Bank, East Jerusalem, Gaza पट्टी में जो भी पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज हैं उनके डेवलपमेंटल पोटेंशियल को मीट करने के लिए, उनके प्रॉब्लम के प्रति एक लॉस्टिंग सॉल्यूशन को देने के लिए यूएनआरडब्ल्यूए काम करता है। एजुकेशन प्रोवाइड करता है, हेल्थ केयर प्रोवाइड करता है, रिलीफ और सोशल सर्विसेज प्रोवाइड करता है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाता है इनके लिए, माइक्रो फाइनेंस प्रोवाइड करना पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज को। प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे पैलेस्टीन गए थे फरवरी 2018 में और उस समय पे प्लेज किया था हमने कि जो हम सालाना कंट्रीब्यूट करते थे यूएनआरडब्ल्यूए को 1.25 मिलियन डॉलर, ये हम 5 मिलियन डॉलर कर देंगे। और उस समय पे इंडिया ने ग्लोबल अपील भी जारी की थी कि जितना जितना पैसा आप पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज के डेवलपमेंट के लिए दे रहे हैं उसको थोड़ा बढ़ाओ, और इंडिया ने अपने एलोकेशन को 4 गुना किया था, 1.25 मिलियन से 5 मिलियन। आ जाते हैं भाई एडिटोरियल डिस्कशन पे। Current Affairs डिस्कशन की सारी न्यूज हमने डिस्कस कर ली। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा देना अगर अब तक आपने नहीं दबाया हो तो। तो जो सोल ऑफ काउज है इसके बारे में एक बेसिक आइडिया मैंने आपको शुरुआत में ही दे दिया था, तो अलग से इस आर्टिकल को मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं, आप चाहो तो पढ़ सकते हो। बेल लॉ के रिस्पेक्ट में यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात की गई है वो की गई Satyendra Kumar Antil versus CBI 2022 judgement के बारे में, जिसमें यूके के बेल लॉ को ध्यान देते हुए हमारी सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इंडिया के अंदर भी एक बेल लॉ होने की जरूरत है। Bail should be the rule and jail should be the exception. अभी के लिए इंडिया में क्या हो रहा है, jail is the rule and bail is the exception, इसका उल्टा होने की जरूरत है। इसी के रिस्पेक्ट में एक दो पॉइंट्स यहाँ पे बताए गए हैं, इन सब चीजों के ऊपर हमने पहले भी बात की, इसलिए अलग से मैं बात नहीं कर रहा हूं। आज का जो सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो ये है, backsliding on climate action. T S Tirumurti साहब ने इस आर्टिकल को लिखा है। क्या बताया जा रहा है, ये बता रहे हैं कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जो यूरोप और यूएस वगैरह कंट्रीज हैं, ये अपने क्लाइमेट प्रोमिसेस से पीछे हट रही हैं। अगर आप देखो तो जर्मनी, ऑस्ट्रिया, नीदरलैंड्स, ये जो कंट्रीज है ना, ये अपने कोल पावर प्लांट्स को फिर से शुरू हो रही है। वो यूरोपियन यूनियन जो कि दुनिया भर में लीड कर रहा था इन्वायरमेंटल ज्यूरिस्प्रूडेंस के लिए और बोल रहा था कि हम इन्वायरमेंट के फील्ड में बहुत अच्छा करेंगे, ओवरऑल सस्टेनेबल पावर अल्टरनेटिव्स का इस्तेमाल करेंगे, रेन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे, ये अब अपने कोल पावर प्लांट्स को हायर फायर कर रहे हैं। इनका क्या बोलना है, देखिए यूरोपियन यूनियन का जो प्लान था कि नेचुरल गैस के कंजम्पशन को 15% कम करेंगे, कोल के कंजम्पशन को 15% कम करेंगे, उस प्लान से पीछे जा रहे हैं। फॉसिल फ्यूल्स का कंजम्पशन यूरोपियन यूनियन के अंदर बहुत तेजी से बढ़ने वाला है। प्लस जो डच, पॉलिश और यूरोपियन फार्मर्स हैं, इनके ऊपर कुछ लिमिटेशन लगाए गए थे इनकी सरकार के द्वारा कि एग्रीकल्चर से एमिशन कम होने चाहिए, कम फर्टिलाइजर का इस्तेमाल, कम global green house emissions. Farmers ने यहाँ पे अपोज किया तो ओवरऑल एग्रीकल्चरल फील्ड में, ट्रांसपोर्ट के फील्ड में, एनर्जी के फील्ड में आगे आने वाले समय में हमें यूरोपियन यूनियन से ज्यादा एमिशंस देखने को मिल सकते हैं।
अब इसका वजह क्या दे रही है? यूरोपियन यूनियन का यह बोलना है कि जो रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट हुई, इसके चलते रशिया से जो सस्ती गैस आती थी, और गैस कंपेरेटिवली आप कह सकते हो कि बहुत हद तक एक क्लीन फ्यूल है, वो गैस हमारे पास आनी बंद हो गई, तो हमारी एनर्जी सिक्योरिटी खतरे में पड़ गई। अब चूँकि एनर्जी सिक्योरिटी खतरे में पड़ गई तो हमें कहीं ना कहीं से पावर चाहिए। जितने सस्ते पे गैस मिलती थी रशिया से, बाकी जगहों से उतने सस्ते पे गैस मिलेगी नहीं। तो अपनी कह लो एनर्जी इंडिपेंडेंस, सोवरेनिटी और ऑटोनॉमी को बचाने के लिए इन यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज ने क्या डिसाइड किया कि कोल से पावर प्रोड्यूस करो। तो इन्होंने अपने कोल पावर प्लांट चलाने शुरू कर दिए। और कुछ ऐसा यूएस में भी हो रहा है। यूएस की जो सेनेट है और जो सुप्रीम कोर्ट है उसने भी रिसेंटली कुछ ऐसे स्टेप्स लिए जिन स्टेप्स के चलते क्लाइमेट एक्शन को झटका लग सकता है। जैसे कि पिछले साल यूएस के अंदर फ्यूल के प्राइसेस बढ़ने लगे, तो उसी समय से यूएस के अंदर ओवरऑल आप कह लो फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर जो डिपेंडेंस थी वो थोड़ी बढ़ने लगी। फॉसिल फ्यूल्स से अपनी प्रोडक्शन और एनर्जी को पूरा करने की कोशिश करते रहे। यूएस के अंदर ऑयल और गैस इंडस्ट्री बहुत डेवलप्ड है, इसको और आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। और यूएस तो ये काम यूक्रेन वॉर से पहले शुरू कर चुका था। तो यूरोपियन यूनियन यूक्रेन क्राइसिस के चलते ये बोल रहा है कि भैया हमें सस्टेनेबल एनर्जी अल्टरनेटिव्स चाहिए, इसलिए हम अपने कोल पावर प्लांट्स को चला रहे हैं। यूएस यूक्रेन वॉर शुरू होने से पहले ही ऑयल और गैस इंडस्ट्री के ऊपर फोकस मार रहा था। और यूएस गल्फ की तरफ जो अपनी पॉलिसी है उसको भी रिकैलिब्रेट कर रहा है। यूएस के सामने दो चॉइसेस यूएस के लॉ मेकर्स के सामने। पहला तो यह है कि इकोनॉमी पे कंसंट्रेट करो, और इकोनॉमी पे कंसंट्रेट करोगे तो भैया ऑयल एंड गैस सेक्टर में आपको काम करना पड़ेगा, फिर आप एनवायरमेंट का ध्यान नहीं रख सकते। दो चीजें, इकोनॉमी पे कंसंट्रेट करो या एनवायरमेंट का ध्यान रखो। अभी एनवायरमेंट का ध्यान रखोगे तो इकोनॉमी को नुकसान पहुंचेगा, उससे क्या होगा कि लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड कॉम्प्रोमाइज होगा, नौकरियाँ नहीं मिलेंगी। इस बात को लेकर लोग है जो इलेक्टोरेट है वो नाराज हो सकते हैं, वोट नहीं देंगे पॉलिटिकल पार्टी को। तो पॉलिटिकल पार्टी के सामने चॉइस क्लियर है, या तो अपनी इकोनॉमी पे ध्यान दो या एनवायरमेंट पे। और ऑब्वियस सी बात है वो इकोनॉमी पे ध्यान देंगे, क्योंकि एनवायरमेंट पे ध्यान देके कोई भी पॉलिटिकल पार्टी वोट बैंक नहीं खोना चाहती। और अपोजिशन में डोनाल्ड ट्रंप जैसा आदमी बैठा है जिसको इन्वायरमेंट वगैरह से कोई लेना देना नहीं है, वो खुद तो सत्तर साल का है, मर जाएगा दस साल के अंदर, तो उसको क्या मतलब है कि आगे आने वाले पचास से अस्सी सालों में जो बच्चे पैदा होंगे वो कैसे जिएँगे। तो ओवरऑल यूएस की जो पॉलिटिक्स है वो इकोनॉमी वर्सेस इन्वायरमेंट की डिबेट में ऑब्वियस सी बात है इकोनॉमी पे ज्यादा ध्यान दे रही। तो एक पुश देखने को मिला यूएस के अंदर ज्यादा फॉसिल फ्यूल्स के कंजम्पशन को लेकर। ओके, रेन्यूएबल की टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट किया जा रहा है, रेन्यूएबल पे भी फोकस किया जा रहा है, बट उस लेवल से ज्यादा किस पे फोकस किया जा रहा है आपका ये ये फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर। ठीक है भाई। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री मोदी जी के एम्बिशियस प्लेजेस पे। ग्लासगो के अंदर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी हुई और वहाँ पे इंडिया ने अपनी एम्बिशियस प्लेजेस दी कि भाई हम ओवरऑल 2070 तक क्लाइमेट न्यूट्रल हो जाएँगे, हमें इतने पैसों की जरूरत है। देखिए क्या है ना कि डेवलपिंग कंट्रीज अपने टारगेट जो देती हैं ना वो डेवलप्ड कंट्रीज से चाहिए। डेवलप्ड कंट्रीज ऑलरेडी बहुत सारा एमिशन कर चुकी हैं, बहुत गंदगी मचा चुकी है एनवायरमेंट के अंदर। जो पॉल्यूशन लोड है, जो ग्लोबल ग्रीन हाउस गैसेस का लोड है डेवलप्ड कंट्रीज की तरफ से, वो बहुत ज्यादा है। तो ऑब्वियस सी बात है डेवलपिंग कंट्रीज ये एक्सपेक्ट करेंगी डेवलप्ड कंट्रीज से कि पहले आप एमिशंस कट करिए फिर हम फॉलो करेंगे। और इसी बेसिस पे इंडिया, चाइना और बाकी कंट्रीज ओवरऑल अपने स्टेप्स को ले रही हैं। अब अगर 2030 के पेरिस एग्रीमेंट को डेवलप्ड कंट्री ही नहीं मानेंगी, वही अपने पॉल्यूशन लोड को कम नहीं करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है अगर डेवलप्ड कंट्रीज अपने कमिटमेंट से पीछे हटेंगी तो इंडिया जैसी कंट्रीज भी अपने कमिटमेंट से पीछे हट जाएँगी। देखिए इंडिया जैसी कंट्रीज हो गई, जो डेवलपिंग कंट्रीज हो गई, इनका टारगेट ये कि इनको ज्यादा समय मिलना चाहिए ओवरऑल अपने डेवलपमेंटल प्रायोरिटीज को पूरा करने के लिए। अभी के लिए हमें फॉसिल फ्यूल लेड डेवलपमेंट की जरूरत है, हम एकदम से अपने एमिशंस कट नहीं कर सकते। उसके साथ साथ ग्रीन एनर्जी टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए हमें क्लाइमेट फाइनेंस की भी जरूरत है डेवलप्ड कंट्रीज की तरफ से। अब ये जो डेवलप्ड कंट्रीज है इनकी खुद के पास एनर्जी नहीं है, तो ये हमें क्या क्लाइमेट फाइनेंस देंगी। हालाँकि एंजेला मर्कल के अंदर एक बड़ा क्लाइमेट पैकेज अनाउंस किया गया था इंडिया के लिए मिलियंस ऑफ डॉलर्स। अब चूँकि एंजेला मर्कल नहीं है, ओलाफ शोल्स हैं, ओलाफ शोल्स किस हद तक इस ग्रीन एनर्जी के पैकेज को ऑनर करेंगे वो देखिए आगे आने वाले समय में ही पता चलेगा। बहरहाल हमें यहाँ पे समझना क्या है, समझना यह है कि जो वेस्टर्न नेशंस एक एम्बिशियस टारगेट के साथ आए थे पेरिस एग्रीमेंट को पूरा करने के लिए, दो डिग्री सेंटीग्रेड तक जो ग्लोबल क्लाइमेट राइज है उसको रोकने के लिए, वो इस टारगेट को पूरा कर पाएँगे या नहीं कर पाएँगे, इसके ऊपर एक बड़ा सवालिया निशान बन गया। तो अगर डेवलप्ड कंट्रीज अपने क्लाइमेट टारगेट को पूरा नहीं करेंगी तो फिर क्लाइमेट टारगेट को कौन पूरा करेगा? डेवलप्ड कंट्रीज अगर अपने एमिशंस को बढ़ाती हैं तो ग्लोबल साउथ से एक्सपेक्ट किया जाएगा कि ग्लोबल साउथ अपने एमिशंस कम करो। ग्लोबल साउथ में आता है India, China, Africa, Asia, Latin America की कंट्रीज। तो क्या ये डेवलपिंग कंट्रीज अपने एमिशंस कम करेंगी अगर डेवलप्ड कंट्रीज एमिशन बढ़ा रही हैं? ऑब्वियस सी बात है नहीं कम करेंगी। सात जून को यूएन में वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के दिन इस पर्टिकुलर मुद्दे को उठाया गया। जब ग्लोबल पीकिंग की बात होती है, ग्लोबल पीकिंग क्या होती है कि एमिशंस का, ग्लोबल ग्रीन हाउस एमिशंस का मैक्सिमम होना। तो ग्लोबल पीकिंग के रिस्पेक्ट में ये पीकिंग हो जाए पहले डेवलप्ड कंट्रीज के लिए, ऐसा बोला गया है। 2050 से बहुत पहले डेवलप्ड कंट्रीज की ग्लोबल पीकिंग होनी चाहिए, तब डेवलप्ड कंट्रीज मॉरली और एथिकली डेवलपिंग कंट्रीज के ऊपर प्रेशर डाल सकती हैं कि आप अपनी ग्लोबल पीकिंग को कम करिए। लेकिन जब ये डेवलप्ड कंट्रीज खुद कोल बेस्ड पावर को पैदा कर रही हैं, क्रूड ऑयल बेस्ड पैदा पावर को पैदा कर रही हैं, तो वो डेवलपिंग कंट्रीज से किस मुँह से बोलेंगे कि तुम पावर मत पैदा करो। तो ये यहाँ पे हो रहा है। तो मिड सेंचुरी तक ओवरऑल ये डेवलप्ड कंट्रीज अपनी पावर को पीक करेंगी, इस बात को ध्यान में रखते हुए कि नए कोल पावर प्लांट्स और ऑयल और गैस प्रोजेक्ट्स ये चला रहे हैं, इस बात की चांसेस थोड़े कम लगते हैं।
डर इस बात का है कि ओवरऑल ये जो भी बातचीत हुई है, जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ, ग्लासगो में एग्रीमेंट हुआ, ये ओवरऑल बातों में ही ना रह जाए, इस बात के थोड़े चांसेस यहाँ पे लग रहे हैं। ओवरऑल पेरिस एग्रीमेंट में जो भी बातें हुई, ग्लासगो एग्रीमेंट में जो भी बातें हुई, उनका फाइनल आउटकम क्या है, इसका एक मुशायरा, एक आप कह लो इसका एक असेसमेंट किया जाएगा लगभग 2023 में। बीच बीच में जो जो यूरोपियन कंट्रीज के लीडर हैं उनके स्टेटमेंट्स ये अक्सर कर बताते रहते हैं कि ठीक है भाई हम एनवायरमेंटल प्लान्स को एक्टिवेट करेंगे, बट इसका मतलब ये नहीं है कि ओवरऑल लोगों की लिविंग प्रायोरिटीज को हम कॉम्प्रोमाइज कर देंगे। तो किस हद तक ओवरऑल ये कंट्रीज आगे आने वाले समय में अपने एनवायरमेंटल एमिशंस को कम करेंगी, किस हद तक ये कोल बेस्ड प्लांट पे नहीं जाएंगी, खासकर रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के बाद? क्या ये 100 बिलियन डॉलर सालाना ग्लोबल साउथ को देंगी? क्या जो एक ट्रिलियन डॉलर की रिक्वायरमेंट है इंडिया के द्वारा 2070 तक अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए सस्टेनेबल ग्रीन तरीके से, क्या ये पैसा इंडिया के आएगा? ये एक बहुत सवालिया निशान है। Let's see यहाँ पे क्या हो गया था, क्योंकि अपने समय पे तो इन कंट्रीज ने बहुत एमिशंस किए और अब ये इंडिया जैसी कंट्रीज के ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं कि नहीं भाई तुम ओवरऑल एमिशंस को कम करने के लिए कुछ करो। तो ये यहाँ पे और फिर नेक्स्ट है नो रूम फॉर लोगोफोबिया। भाई देखिए यहाँ पे इस आर्टिकल में क्या बताया जा रहा है, जो पार्लियामेंट्री पार्लियामेंट से जो वर्ड्स को एक्सपेंज करने की बात की गई थी, लगभग डेढ़ सौ वर्ड्स को, उसके बारे में बात कर रहे हैं। लोगोफोबिया का मतलब क्या होता है? एन इरेशनल और डिस्प्रपोर्शनेट फियर ऑफ वर्ड्स, शब्दों का डर, शब्दों के इस्तेमाल का डर। देखिए यहाँ पे नसरुद्दीन नाम के एक राजा की बात हो रही, मुल्ला नसरुद्दीन नाम का एक राजा था। इसके मंत्री ने इससे बोला कि साहब देखो, नियम कानून बना के अगर आप लोगों को डरा सको कुछ करने के लिए, वो पॉसिबल नहीं है, नियम कानून से लोग डरते नहीं। तो राजा ने बोला अरे ऐसे कैसे नहीं डरते हैं, मैं नियम कानून बनाऊंगा लोग डरेंगे। तो मुल्ला नसरुद्दीन ने बोला कि शहर में घुसने वाले रास्ते पे फांसी घर बना दिया, तो जो भी शहर में घुसने वाले रास्ते पे एंट्री पे गार्ड को झूठ बोलेगा उसको फांसी दे दी जाएगी। और ये मुल्ला गया, राजा गया और उसने गार्ड से झूठ बोला और गार्ड से बोला तुम मुझे फांसी पे चढ़ाओ। और ओवरऑल गार्ड ने राजा को बोला कि तुम्हें फांसी पे चढ़ा दिया तो जो तुम बोल रहे हो वो सच हो जाएगा। तो बेसिकली यहां पे क्या बताने की कोशिश की जा रही है, बताने की कोशिश ये की जा रही है कि अभी रिसेंटली लोकसभा के सेक्रेटेरिएट ने एक रिवाइज्ड बुकलेट रिलीज की जिसमें कुछ शब्दों को अनपार्लियामेंट्री बोला गया, जैसे snoop gate, covid spreader, ashamed, abuse, जुमला जीवी, और इस प्रकार के शब्दों को पार्लियामेंट से एक्सपंज करने की बात की। तो आथर यही बोल रहा है कि आप जबरदस्ती लोगों को कुछ बोलने से रोक नहीं सकते। अगर किसी को कुछ बोलना है तो वो बोलेगा ही बोलेगा, आप उसको डरा के नहीं रोक पाओगे। और अगर वो शब्द आप हटा दोगे तो फिर वो दूसरे शब्द की तरह से बोलेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहां पे कुछ you know examples दिए गए। एग्जाम्पल क्या दिए गए कि ओवरऑल।
एक कांग्रेस मेंबर एक दूसरे पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर को टीज कर रहा था, ये रियल घटना है, मैं नाम नहीं ले रहा हूँ। एक कांग्रेस वर्कर एक दूसरे पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर को, पॉलिटिकल पार्टी के एमपी को राज्यसभा के अंदर टीज हो रहा था, उल्टी सीधी बातें बोल रहा था। तो जो दूसरा पॉलिटिकल पार्टी था वाला था, उसने कांग्रेस वाले को पलट के बोला भौंकना बंद करो, ठीक है, स्टॉप बार्किंग। तो जो कांग्रेस वाला था उसने चिल्ला के राज्यसभा के चेयर से कहा कि साहब देखिए ये मुझे कुत्ता बुला रहा है, बोल रहा है स्टॉप बार्किंग। तो इस बात को लेके ओवरऑल जो चेयर था राज्यसभा का, उसने दूसरे पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर को डांटा कि भाई तुम ऐसे क्यों बोल रहे हो। तो उसने स्टॉप बार्किंग की बजाय स्टॉप ब्रेइंग कर दिया, समझे? मतलब ये A political party, B political party, A political party वाला बी पॉलिटिकल पार्टी को राज्यसभा के अंदर उल्टा सीधा सुना रहा है। बी वाले को गुस्सा है, उसने पलट के ए को बोला भौंकना बंद करो, स्टॉप बार्किंग। अब इस स्टॉप बार्किंग वाले शब्द को लेके ए ने चेयर से कंप्लेन की कि भाई देखो ये मुझे कुत्ता बुला रहा है। तो चेयर ने बी को डांटा, ये सब मत बोलो। तो बी ने स्टॉप बार्किंग के जगह स्टॉप ब्रेइंग बोल दिया और स्टॉप ब्रेइंग सही माना गया। मतलब मतलब तो उसका बार्किंग ही है ना, भले वो ब्रेइंग कर रहा हो। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि पार्लियामेंट के अंदर आप किसी को दबा के, किसी के ऊपर जबरदस्ती के नियम कानून लगा के उसको चुप करा दोगे, अगर ऐसा सोचते हो तो यह गलत है। कोई भी चुप होने वाला यहाँ पे नहीं है। हमें अप्रोच कैसी रखनी होगी? हमें अप्रोच रखनी होगी अब्राहम लिंकन जैसी, हमें अप्रोच रखनी होगी जवाहरलाल नेहरू जैसी। जैसे फॉर एग्जाम्पल जब अब्राहम लिंकन सेनेट में पहुँचे एज अ यूएस प्रेसिडेंट अपना इनॉग्रल एड्रेस देने, तो उस समय पे उस सेनेट का एक मेंबर खड़ा होकर बोला अब्राहम लिंकन से कि क्या तुम जानते हो कि तुम्हारा पिता मेरी फैमिली के लिए जूते बनाता था? जी हाँ, अब्राहम लिंकन एक हम्बल बैकग्राउंड से आए थे। सेनेट के अंदर कोई अमीर पार्लियामेंटेरियन रहा होगा यूएस का, उसका उसके फैमिली के लिए अब्राहम लिंकन के जो फादर थे वो जूते बनाते होंगे। तो अब्राहम लिंकन से बोला क्या पता है तुम्हारे पिता मेरे लिए जूते बनाते थे? तो अब्राहम लिंकन ने बोला कि हाँ सर, मुझे पता है कि मेरे पिता आपके लिए जूते बनाते थे, मुझे यह भी पता है कि उनसे जूते बनाना मैंने सीखा है, अगर उन्होंने गलत जूते बनाए तो मैं नए जूते बना दूँगा आपके लिए, हालाँकि मेरे फादर ने जो भी जूते बनाए उसमें कभी भी कोई कंप्लेन नहीं आई। आप समझिए कितना मैग्नानिमस जवाब है ये। यूएस का राष्ट्रपति बनने जा रहा है अब्राहम लिंकन और इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट के अगेंस्ट ऐसे जवाब दे रहा है। वो सेनेट ये बोल के मजाक उड़ा रहा है, बट यूएस के राष्ट्रपति को फर्क नहीं पड़ रहा है। यूएस का राष्ट्रपति बिल्कुल हम्बल है। तो इसे बोलते हैं हम्बलनेस। इसे बोलते हैं कि आपके अगेंस्ट अगर कोई कुछ भी रिटॉर्ट कर रहा है तो आप डरो मत। जैसे फॉर एग्जाम्पल जवाहरलाल नेहरू जी, जब इन्होंने प्राइम मिनिस्टर की शपथ ली तो राम मनोहर लोहिया ने जवाहरलाल नेहरू से क्या बोला कि Jawaharlal Nehru is not an aristocrat, इसके दादाजी तो मुगल कोर्ट में चपरासी थे, समझे? जवाहरलाल नेहरू एक एरिस्टोक्रेट थे, लीडिंग क्लास से निकल के आ रहे थे, इनके फादर भी ओवरऑल पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व थे। तो राम मनोहर लोहिया ने बोला कि भाई जवाहरलाल नेहरू के फैमिली एरिस्टोक्रेट थे ना, ये तो भाई इनके फादर ग्रैंडफादर तो मुगल कोर्ट में चपरासी थे।
जब जवाहरलाल नेहरू साहब ने स्टेटमेंट को सुना तो उन्हें गुस्सा नहीं आया। वो हम्बल तरीके से क्या बोले, मैं यही तो इंडिया के लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि मैं एरिस्टोक्रेट नहीं हूं, मैं बड़ा आदमी नहीं हूं, मैं लोगों के साथ जुड़ा हुआ इंसान हूं, मैं आम आदमी हूं। तो नेहरू जी ने देखिए क्या जबरदस्त जवाब दिया। उन्हें गुस्सा नहीं आया इस बात से कि मेरे दादा को ये चपरासी बोल रहा है। उन्होंने बोला कि वही तो मैं कह रहा हूं, मैं तो आम आदमी हूं, मैं लोगों से जुड़ा हुआ इंसान हूं, पता नहीं लोग मुझे क्यों एरिस्टोक्रेट समझते हैं। तो this should be the attitude of a leader, this should be the attitude of a parliamentarian और anybody who is in a position of power. तो इस प्रकार का एटीट्यूड इंडिया के अंदर डेवलप करने की जरूरत है और इससे हमारी डेमोक्रेसी आगे बढ़ेगी। ओवरऑल किसी एक पर्टिकुलर जगह पे कुछ शब्दों को ब्लैकलिस्ट कर देने से, छुपा देने से हमारी डेमोक्रेसी ज्यादा मैच्योर होगी, ऐसा जरूरी नहीं है। तो एक अच्छा आर्टिकल है फैजल सी के साहब का, जो कि मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया। फिर केरला का अंदर का एक केस है, case moving at snail's pace. देखिए पंद्रह साल से क्या है कि केरला के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर एंटोनी राजू के अगेंस्ट एक क्रिमिनल केस चल रहा है। कहां पे? केरला के अंदर। ये केस बुक हुआ था 1994 में। 1994 में क्या हुआ था कि एक ऑस्ट्रेलियन नागरिक जिसका नाम था एंड्रयू सेल्वाटोर सर्वेली, ये इंडिया के अंदर आया, इसके पास से ड्रग्स पाई गई। तो ड्रग्स के अंदर ड्रग्स रखने के लिए एनडीपीएस एक्ट के अंदर इस फॉरेनर को पकड़ा गया। अब इस फॉरेनर की जो चड्डी थी, उस चड्डी के पॉकेट्स में ड्रग्स था। अब जो अंडरवियर थी, उस अंडरवियर को रिप्लेस करने का इल्जाम लगाया गया किसके ऊपर? केरला के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर एंथोनी राजू के ऊपर। ऐसा बोला गया कि एंथोनी राजू ने गलत प्रकार से अंडरवियर को बदलवा दिया, ओवरऑल इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल, ऑस्ट्रेलियन इंडिविजुअल को एनडीपीएस एक्ट से बचा दिया, ड्रग प्रोलिफरेशन से बचा दिया। बेसिकली लंबे समय से केस चल रहा है। तो इस केस में एक्यूज्ड ये भी हैं, एंटोनी राजू भी हैं। अब पंद्रह साल से इस केस में कुछ हुआ ही नहीं है। उन्नीस सौ चौरानवे की घटना है। ओवरऑल एंटोनी राजू के ऊपर इल्जाम लगाया गया किसका? एविडेंस टेम्परिंग का। तो एविडेंस टेम्परिंग का इल्जाम लगाया हुआ है, ट्रायल कंप्लीट ही नहीं हो पा रहा है। अब जाके उस ट्रायल के ऊपर फिर से चीजें शुरू हो रही हैं। इस ऑस्ट्रेलियन के ऊपर दस साल का रिग्रेस इंप्रिजनमेंट की सजा हुई थी, बाद में इसको एक्विट कर दिया गया था केरला हाईकोर्ट के द्वारा एक अपील पे। और बाद में इल्जाम किसके ऊपर लगा? इल्जाम लगा केरला के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर एंटोनी राजू के ऊपर कि एविडेंस टेम्परिंग की। लेकिन अगर इल्जाम लगाए तो उसको एडजुडिकेट करना भी तो जरूरी है, उसके ऊपर केस चलाना भी तो जरूरी है। तो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, चीटिंग, डिसऑनेस्टी, इन सब के इल्जाम लगाए गए, लेकिन इन इल्जामों के ऊपर कोई सुनवाई नहीं हुई, कोर्ट बैठा ही नहीं और पंद्रह साल से केस पेंडिंग है। तो इतना धीमे अगर केसेस चलेंगे तो हम अपनी जुडिशरी में भरोसा कैसे दिखा सकते हैं? ओवरऑल एंटोनी राजू एक बहुत ही इन्फ्लुएंशियल लॉयर है। कई बार इनका पर्टिकुलर केस तिरुवनंतपुरम की कोर्ट के सामने लिस्ट किया गया, लगभग बीस बार लिस्ट किया गया और हर बार आगे उसको डिले किया गया। बाद में इसको नेदुमंगाड में ट्रांसफर किया गया। तो पिछले दो डेकेड से, उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर अब तक दो डेकेड से बोल लीजिए, सत्रह अठारह साल बोल लीजिए, सत्रह अठारह साल से एक केस आगे नहीं बढ़ रहा है। बस एक कोविड नाइनटीन पैंडेमिक छोड़ दो तो कौन से बेसिस पे केस डिले हो रहा है इसके बारे में कोई जानकारी है ही नहीं।
तो ये जो स्नेल पेस है हमारी जुडिशरी का, ये हमें गर्त में लेके जा रहा है, ऐसा यहाँ बताया जा रहा है। अगर आप देखो तो केरला के अंदर उन्नीस दशमलव पंद्रह लाख केसेस पेंडिंग है, जिसमें से तेरह दशमलव छियानवे लाख क्रिमिनल केसेस है। और ये डील कौन कर रहे हैं? 530 judicial officers of the state. ये मैं जूनियर जुडिशरी की बात कर रहा हूँ, तो जूनियर लेवल्स पर उन्नीस दशमलव पंद्रह लाख केसेस हैं केरला के अंदर, जिसमें से चौदह लाख लगभग क्रिमिनल केसेस है। तिरुवनंतपुरम में केवल 22 मजिस्ट्रेट्स काम करते हैं और लगभग तीन दशमलव तीन दो लाख केसेस पेंडिंग है। तो डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस इफेक्ट होगा अगर जस्टिस डिलीवरी में डिले होगा, और उसका एग्जाम्पल यहाँ पे एंटोनी राजू के एग्जाम्पल से दिया जा रहा है। ठीक है भाई। फिर learning lessons, World Health Organization ने ओवरऑल मंकी पॉक्स को पीएचईआईसी डिक्लेयर कर दिया। इंडिया में चार केसेस हैं और पूरी दुनिया में चौदह हजार पाँच सौ केसेस हैं। कोविड नाइनटीन के पेंडेमिक से हम उभर भी नहीं आए कि नया बवाल मंकी पॉक्स हमारे सामने आके खड़ा हुआ है। मंकी पॉक्स को पीएचईआईसी डिक्लेयर करना है कि नहीं, public health emergency of international concern declare करना है कि नहीं, इसके लिए एक स्प्लिट हो गया वोट में डब्ल्यूएचओ के बोर्ड में। फाइनली यहाँ पे ओवरऑल टेड्रोस गैब्रेरियस ने एक वीटो लिया और इस वीटो के थ्रू ये बोला कि नहीं भाई, monkey pox is a PHEIC. जब कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक को 30 जनवरी 2022 को पीएचईआईसी डिक्लेयर किया गया था, तो कोविड नाइनटीन के ऑल ओवर वर्ल्ड केसेस साढ़े सात हजार थे और यहाँ पे मंकी पॉक्स के चौदह हजार से ज्यादा है। अब डिपेंड इस बात पे करेगा कि आगे आने वाले समय में मंकी पॉक्स कितने तेजी से फैलेगा कि इसको पैंडेमिक डिक्लेयर करना है या नहीं करना है। कुछ कुछ हद तक अगर आप देखो तो ये जो मंकी पॉक्स है ये स्मॉल पॉक्स जैसा है। शुरू में तो इसको नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज कहा जाता है, लेकिन पिछले कुछ महीनों में इतनी तेजी से फैल रहा है, लगभग डेढ़ महीनों में ये तिरसठ कंट्रीज में फैल गया है, स्पेन, बेल्जियम, यूएस। तो इतनी तेजी से फैल रहा है और पहले क्यों नहीं फैला? तो क्या पहले गे सेक्स नहीं होता था? पहले क्या men who have sex with men नहीं थे? पहले क्या रेव पार्टीज नहीं हुआ करती थी? तो पहले तो इतनी तेजी से फैला नहीं, अब ऐसे इतनी तेजी से कैसे फैल रहा है? अब कैसे इतने रैशेज और ब्लिस्टर्स और इतनी प्रॉब्लम्स निकल के आ रही है? इस बात को लेके साइंटिस्ट यहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं। एक्चुअली में मंकी पॉक्स कितनी खतरनाक बीमारी बन के आगे निकल के आएगा ये तो भाई देखो आगे आने वाले कुछ महीनों में ही पता चलेगा। डब्ल्यू एच ओ ने सर्वेलेंस बढ़ा दी है, अवेयरनेस कैंपेन्स बढ़ा दिए हैं, डिजीज के स्टिग्मेटाइजेशन को रोकने की बात की है, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करने की बात की है। लेट्स सी मंकी पॉक्स की जो फाइट है वो किस तरफ जाती है। और finally golden arm, Neeraj Chopra ने मेंस में सॉरी मेंस जैवलिन में सिल्वर जीता है world athletic championship Eugene United States में। एक जबरदस्त यूफोरिया है, अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। 24 वर्षीय नीरज चोपड़ा बहुत से मेडल जीत चुके हैं, चाहे वो वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप हो 2016 की, चाहे एशियन चैंपियन 2017 की, चाहे कॉमनवेल्थ गेम्स 2018, एशियन गेम्स 2018, ओलंपिक का तो आप सबको पता ही है। खास बात यह है ना कि जब ये ओलंपिक जीते तब ये बहुत फेमस हुए, जब पहले की चैंपियनशिप जीत रहे थे उतने फेमस नहीं थे। समझ गए आप बात को?
तो कुल मिला के ओवरऑल सिल्वर मेडल जीता है और सिल्वर मेडल जीतना एक्चुअली में बड़ी बात इसलिए है, वैसे तो ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता है तो यहाँ पे भी गोल्ड जीतना चाहिए था, बट नहीं, इनके खिलाफ सामने खड़े थे एंडरसन पीटर्स। एंडरसन पीटर ने 90 मीटर का थ्रो फेंका है, मजाक बात नहीं, 90 मीटर का थ्रो फेंकना। इनफैक्ट देखो ओलंपिक में सत्तासी मीटर का थ्रो फेंक के नीरज चोपड़ा ने गोल्ड जीता था और इस बार वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 88 मीटर का थ्रो फेंका है नीरज चोपड़ा ने, तब सिल्वर जीते। 90 मीटर पे ओवरऑल एंडरसन पीटर आगे। तो आगे आने वाले समय में वर्ल्ड एथलेटिक फेडरेशन में गोल्ड जीतने की कोशिश करेंगे नीरज चोपड़ा। अपने आप में देश का नाम इन्होंने रोशन किया है। ओवरऑल वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स की तरफ बढ़ रहे हैं, केवल 24 वर्षीय हैं और अगली जनरेशन को एक मैसेज दे रहे हैं कि आप भी सामने आइए और इंडिया को स्पोर्टिंग एरेना में दुनिया में रिप्रेजेंट करिए। तो बस आज के एडिटोरियल में इतना ही है दोस्तों, थोड़ा शॉर्ट बना है, बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेशन थी नहीं, इसलिए डिटेल में आपसे बात की है मैंने, जितना भी इंपॉर्टेंट था सब चीज आपको बताई है। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा दोस्तों, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों से लेक्चर को शेयर करें। I hope आपको इन लेक्चर्स को पढ़ के कुछ ना कुछ नॉलेजफुल जानने को मिले। Have a great day, good bye.